Okay, eighth class mathematics, exercise 9.1, question number 2. Classify the following polynomials as monomials, binomials, trinomials. Which polynomials do not fit in any of these three categories? जो नीचे दे दिए रखे हैं, एक पद, द्विपद, त्रिपद के रूप में वर्गीकृत करना है इनको। और कौन सा बहुपद इन तीन श्रेणियों में से किसी भी एक में नहीं है? ऐसा कौन सा है जो ना एक पद है, ना द्विपद है, ना त्रिपद है? क्या ऐसा है जी जो किसी एक में भी नहीं है? और ऐसे कौन से हैं और क्यों हैं? ओके, ये है क्वेश्चन। अब देखो इसमें एक पद कौन सा है, मोनोमियल्स कौन सा है, एक पद। जैसे यहाँ पे है, हम इसको यहाँ से कर देते हैं, this one, okay, no no it's okay. इसमें देखो अब मोनोमियल्स एक पद कौन से है जिसमें एक ही वैल्यू है, जैसे ये क्यों नहीं लिख रहा है, अब लिखेगा, फिर भी नहीं लिख रहा है, Why it's not writing? I think it's white color. We have to change the color. Done. Okay, it's now okay. अब देखो इसमें देखिए आप मोनोमियल्स जिसमें सिर्फ एक पद है, सिर्फ हज़ार में एक ही है। देखो ये एक रकम हुई हज़ार, उसके बाद इसमें चार है, आगे देखो इसमें ये है, इसमें तीन है, फिर ये है, ये। तो एक पद में क्या आया, हज़ार आया। और भी है कहीं जो एक पद में सिर्फ एक वैल्यू हो। इस तरह से करते हैं हम इसको ऐसे, और तो नहीं रह गया कोई यहाँ पे दिया हुआ हो जहाँ पे सिर्फ एक वैल्यू है। ये है P Q R, this one, ये भी एक ही है। ओके, तो एक पद मोनोमियल्स कौन से हैं जिसमें एक वैल्यू है, एक ही टर्म है, हज़ार में है, पी क्यू आर है। ओके, एक्स प्लस वाई में कितने हैं, दो, तो ये कहाँ जाएंगे, बाइनोमियल में, ठीक है। और x, x square, x cube, x की पावर फोर, इसमें कितने, ये कहाँ जाएंगे, ये तो व्यंजक है ही नहीं है, ये किसी में भी नहीं आएँगे, ना मोनोमियल्स, बाइनोमियल्स, ना ट्राइनोमियल्स, ये तीनों में नहीं आ रहे हैं। ओके, और ये वाले इसमें त्रिपद है, ठीक है, तीन पद है, तो आप समझ गए इसको कैसे करना। अब देखो आगे इसमें इसने ये सॉल्व किया है, नीचे देखो यहाँ पे ये सॉल्व है। X plus Y contains two terms, जिसमें सिर्फ दो टर्म हो, दो पद हों, उसको हम द्विपद कहते हैं, बाइनोमियल कहते हैं ये वाला। और जो हज़ार है इसमें एक पद था, इसे मोनोमियल्स या एक पद, क्या कहेंगे हम इसको, एक पद, एक पदी, द्विपद, एक पदी कहेंगे इसको। ओके, हिंदी में क्लियर। और ये जो नीचे है इसमें फोर टर्म्स हैं, तो ये तो पॉलिनोमियल आ गया ना, इसमें चार टर्म्स हैं, तो ये तीनों में नहीं है, व्यंजक है लेकिन चार टर्म्स हैं। इसमें तो तीन ही टर्म्स वाली पूछी है, ये भी तीन है, इसमें दो है, इसमें कितनी, इसमें भी तीन है, इसमें भी तीन है। ओके, तीन वाले त्रिपद, ट्राइनोम, ट्राइमोनियल, ट्राइनोमियल, ओके, इस तरह से। और निचले में टू टर्म्स हैं तो ये बाइनोमियल है। उससे निचले में देखो व्यंजक है लेकिन इसमें कितने, फोर टर्म्स, ये इसमें जो है पॉलिनोमियल है, तीन से ऊपर पॉलिनोमियल है। पी क्यू आर में अकेली वैल्यू है तो ये वन टर्म। तो ये जो अभी तक किया था उसका बेसिक सा है सार, जो बेसिक किया है उसका है ये, तो ये आपको समझ आएगा। इसमें दो पद है और इसमें बाइनोमियल हो गया, ये बाइनोमियल जिसमें दो पद है। क्लियर। अब हम जाएँगे इसके थर्ड क्वेश्चन में, ध्यान दो। अब थर्ड क्वेश्चन क्या है इसका, It was second question, now move on third question. Question number three, add the following, इनको जमा करना है। आपके पास ये वैल्यूज दे रखी है, आप नोट डाउन कर सकते हैं। तीसरे क्वेश्चन में A B minus B C, B C minus C A, C A minus A B, इनको जोड़ना है, ठीक है। अगला A minus B plus A B, ये सेकंड क्वेश्चन है। B minus C plus B C, okay, and C minus A plus A C, ये वाले। और थर्ड में ये है क्वेश्चन और फोर्थ में ये है। ये क्वेश्चंस आपको नोट करना। अब हम जाएँगे, इसको लिख के बताती हूँ मैं आपको। यहाँ पे आपको it was question number nine. Okay, we will, I will explain it here.
ओके, अब हम इसको करेंगे। अब देखो इसमें इसका फर्स्ट क्वेश्चन ध्यान से समझना है, क्वेश्चन सारे करने की ज़रूरत नहीं है। Okay, it's now here we will use the color white. This is the white color. Okay, delete this one. Write down the question. First question is A B minus B C, ये बोल रहा है इसमें कितना जोड़ना है, B C minus C A. अब इसके नीचे लिखते हैं ना हम जो जोड़ेंगे, तो इसके नीचे कहाँ लिखेंगे, बी सी माइनस सी ए। कहीं बी सी है तो बी सी के नीचे बी सी लिखना है, माइनस सी ए कहीं नहीं है ऊपर, तो इसको साइड में लिख दो यहाँ पे B C minus C A. तीसरा है सी ए माइनस ए बी। अब सी ए कहाँ है, सी ए यहाँ है ऊपर, C A minus A B, minus A B कहाँ जाएगा, ए बी के नीचे ये वाला। ओके, अब इसको हमने ऐड करना है, इसमें लिखा है इसको ऐड कीजिए। तो ये ए बी है प्लस का, ये ए बी है माइनस का। ओके, एक ए बी है प्लस का और दूसरा ए बी है माइनस का। अब क्या हो गया, प्लस फाइव माइनस फाइव कट जाता है ना, जीरो। अब ए बी में से ए बी गया तो कितना बचा, जीरो। आगे ये माइनस बी सी है माइनस का, और ये बी सी इसके आगे कोई निशान नहीं, इसका मतलब प्लस का, तो माइनस बी सी और प्लस बी सी कट गया, ये भी, ये भी घट जाता है, अलग अलग निशान को घटाते हैं हम, एक माइनस का है और एक प्लस का है, तो ये माइनस हो जाएंगे तो ये आएगा जीरो जब इनको घटाएंगे। ओके, सेम वैल्यू है इसलिए ये जीरो है। Minus C A plus C A, ये भी कट गया, घट घटाते हुए भी कट गया, ये भी जीरो है, ये भी जीरो, सारे जीरो आए, तो इसकी वैल्यू कितनी है, it means this plus this is zero. Okay, this was the one method how we solve it. हम इसको कैसे हल करेंगे उसका एक मेथड है। ओके, अब हम नेक्स्ट में जाएंगे इसके सेकंड क्वेश्चन में। इसका सेकंड देखो, सेकंड में वैसे सेकंड आप खुद भी कर सकते हो, पर चलो second A minus B plus A B, A minus B plus A B, ये एक रकम है। दूसरा तरीका ये करने का है, इसको हम ब्रैकेट में लिख लो। ये पहले क्या बताया था, जो पहले वाली थी उसके नीचे एक के नीचे ए बी के नीचे ए बी, बी के नीचे बी, ए के नीचे। लेकिन ये दूसरे तरीके में कैसे करेंगे हम, ये ब्रैकेट में लिख ली, एक वैल्यू है ये पूरी की पूरी, इसमें क्या योग करना है, plus B minus C plus B C, दोनों तरीके से बता रहे हैं आपको। प्लस B minus C plus B C, B minus C plus B C, okay, this one. अब इसमें फिर जोड़ दो C minus A plus A C plus C minus A plus A C, इसमें ये जोड़ दिया, ठीक है। अब इसको हमने ब्रैकेट में लिख दिया, पहली रकम भी हमने ब्रैकेट में पूरी लिख दी है, एक वैल्यू है ये, दूसरी है, तीसरी है, ओके। अब हम इनको खोल देते हैं, देखो A minus B plus A B plus B minus C plus B C plus C minus A plus A C. ये ब्रैकेट आपको वहाँ काम आएगा जहाँ बाहर माइनस हो, इसका मतलब यहाँ बाहर क्या है, प्लस, प्लस इस सबके साथ अंदर जाके मल्टीप्लाई हो रहा है। जब प्लस इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई होता है तो सेम निशान रहते हैं, कुछ नहीं बदलता। अगर माइनस इसके साथ मल्टीप्लाई हो तो साइन चेंज होते हैं, ओके। अब ए ए कहाँ है वो देखो, ए ए ए कहाँ है। अब आप कलर चेंज कर सकते हैं, आप इसका ये वाला कलर ले सकते हो, ये वाला। ए कहाँ है, एक ये है ए, और कहाँ है सिर्फ ए, एक ये है। इनको इकट्ठे लिख लो, बराबर है ए माइनस ए, ओके। अब और बी कहाँ है, एक ये बी है माइनस बी, एक ये है प्लस बी। वैसे यहीं पे भी काट सकते हो आप इसको, एक प्लस का एक माइनस का, एक प्लस का एक माइनस का, ओके। ये शुरू वाला प्लस का है, ये माइनस का है, फिर ये माइनस का है बी, आगे ये प्लस का बी, ओके। आगे ए बी कहाँ है, ए बी सिर्फ यहाँ है, और भी है कहीं ए बी, और नहीं नज़र आ रहा मुझे कहीं नहीं। B C plus C minus A, ये सी है। अच्छा सी और कहाँ है, एक ये सी है, एक ये सी है, माइनस सी प्लस सी। अब आप लिख सकते हो माइनस सी प्लस सी इकट्ठे इकट्ठे, ठीक है। अब क्या बचा, प्लस ए बी का दूसरा नहीं है, फिर plus B C plus A C बचा, ठीक है। अब देखो ये अलग अलग साइन है, अब आप एक कलर चेंज कर दो, अलग अलग साइन है, ए प्लस का और ये ए माइनस का, जीरो बच गया, ए माइनस ए कट गया, माइनस का बी है और ये प्लस का बी है, ये कट गया, माइनस का सी है प्लस का सी है, ये कट गया, बचा क्या आपका A B plus B C plus A C, ये आपका आंसर बच गया। अब आप लिखोगे is equal to A B plus B C plus A C, okay, this is the answer, A B plus B C plus A C.
ये अगर एक लाइन में करना हो, ध्यान दो, एक प्लस का है सेम, एक माइनस का है सेम। प्लस और माइनस घटाते हैं आपस में, ए में से एक ए ज़ीरो नहीं बच गया, ऐसे ही प्लस का बी है माइनस का बी है, ये घटाते हैं आपस में तो ज़ीरो नहीं रह गया। इसी तरह से सी प्लस का माइनस का सी, सेम चीज़ है तो ये घटाएँगे तो ये कट जाता है आपस में, ये ज़ीरो रह जाता है। ओके, आपने निशान याद रखने, प्लस प्लस ऐसे ध्यान रखो, प्लस प्लस को क्या करते हैं, प्लस करते हैं, जमा करते हैं, यहाँ लिख लो जमा करते हैं, प्लस करते हैं। ओके, अगर माइनस माइनस उनको भी क्या करते हैं, माइनस माइनस की वैल्यू हो वो भी साइन वो ही आता है और उसको भी प्लस करते हैं, क्या करते हैं, प्लस जमा करते हैं। क्लियर। सेम साइन को हम जमा करते हैं और साइन भी सेम आता है। सेम साइन वाली वैल्यू है तो इसको जमा करते हैं और साइन भी सेम आता है। अगर अब देखो, अब अलग अलग वैल्यू हो प्लस माइनस तो उसको हम क्या करते हैं, घटाते हैं, माइनस करते हैं। Okay, we will do minus, और इसमें साइन आएगा, निशान किसका आता है, निशान जो इन दो में से बड़ा होगा, ठीक है, निशान आएगा इन दो में से जो बड़ा है उसका निशान। अगर प्लस वाला बड़ा अंक है तो उसका निशान आएगा, माइनस वाला बड़ा है उसका निशान आएगा। ये चीज़ सीखनी है आपने। और एक टर्म्स जो है एक के साथ ही जुड़ती है, सेम टर्म्स समान पद आपस में जुड़ते हैं। अल ए के साथ बी कभी नहीं जुड़ेगा, ए ए के साथ ही जोड़ेंगे। Is it clear? ऐसे ही अब हम करेंगे थर्ड क्वेश्चन। कौन से का? थर्ड का थर्ड क्या है उसमें? थर्ड क्वेश्चन में देखो टू, दोनों तरीके आपको पहले बता दिए, अब आपको समझ आ जाने चाहिए दोनों तरीके। Two P square Q square minus three P Q plus four, पहली रकम हमने लिख दी। ओके, अब दूसरी क्या है, फाइव, फाइव किसके नीचे आएगा, इसके नीचे। फाइव के आगे कोई निशान नहीं है, काय का होगा, प्लस का। फाइव, दूसरी वैल्यू है five plus seven P Q, P Q यहाँ है तो सेवन पी क्यू बोल रहा है तो इसके नीचे आएगा, माइनस के नीचे प्लस, क्योंकि प्लस का सेवन पी क्यू है, plus seven P Q, minus की सीध में लिखा हमने बिल्कुल प्लस, ठीक है, इसकी सीध में आगे सेवन पी क्यू के नीचे पी क्यू। तीसरा है इसमें, तीसरा पद आगे माइनस तीन पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर। अब पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर के नीचे पर इसमें माइनस हो रहा है, पहले माइनस तीन पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर, ऊपर कोई निशान नहीं, इसका मतलब प्लस, ठीक है, ऐसे लिखना है। अब हमने इसको ऐड करना है, क्या करना है, ऐड, प्लस करना है। पाँच, यहाँ से हम इसको प्लस करेंगे, कहीं से भी कर लो, ये देखो माइनस दो प्लस दो माइनस तीन कितना आया, प्लस दो माइनस तीन, पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर है दोनों में, तो माइनस का तीन पी स्क्वायर है, प्लस का दो है, तो आपको रफ पे प्लस दो और माइनस तीन लिखना है। तो ये जो है बड़ा कौन सा है, माइनस तीन है, तो माइनस तीन ऊपर आएगा। आप इसको फिर दोबारा क्या लिखोगे, पहले वेयर इट्स गॉन, सब कुछ चला गया है, ठीक है। दोबारा बताते हैं इसको। ये देखो two P square Q square minus three P Q plus four, कैसे कैसे आया, इसके साथ हमने जोड़ा देखो plus five plus seven P Q plus seven P Q, निशान साथ साथ लगाएँगे, minus three P square Q square minus three P square Q square, इनको जोड़ना है। अब देखो ये माइनस थ्री माइनस थ्री बड़ा ऊपर लिख दिया प्लस टू, अलग अलग निशान है, एक माइनस का है एक प्लस का है, तो अलग अलग निशान घटाते हैं। तो पहले घटाओ, तीन में से दो गए कितने बचा एक, और निशान किसका उतरेगा, प्लस का तो नहीं उतरेगा क्योंकि दो छोटा है, तो उतरेगा क्या माइनस का, क्योंकि तीन बड़ा है, बड़ा तीन है इसलिए इसका निशान उतरेगा नीचे माइनस एक। तो ये आ गया माइनस एक, क्या था ये पी स्क्वायर क्यू स्क्वायर की, ये उतार देना हमने। ऐसे ही इसमें minus three plus seven, minus three plus का सेवन माइनस का थ्री, ठीक है। अब सात में से तीन गए कितने बचे चार, तो ये जमा का निशान आएगा क्योंकि सात बड़ा है जमा का, प्लस फोर पी क्यू, ये सीखना है आपको। प्लस का फोर प्लस का फाइव, तो ये दोनों प्लस प्लस के हैं, तो इसका मतलब ये दोनों प्लस प्लस के हैं तो जुड़ेंगे, सेम साइन जुड़ते हैं, ये बताया था। पाँच और चार नौ, ये आपका आंसर आ गया। Okay, this is your answer. ये आप रफ वर्क कर सकते हो साइड में, क्लियर। तो इस तरह से करना आपको इनको सॉल्व। अब आपको ये आ जाना चाहिए। अब देखो इसका फोर्थ क्वेश्चन है, वैसे तो ये सारे बताने के नहीं है, फिर भी चलो। L square plus M square, ठीक है, ये है एक वैल्यू, इसमें जोड़नी है M square plus N square. M square के नीचे एम स्क्वायर लिखो, एन स्क्वायर ऊपर नहीं है तो एन स्क्वायर बाहर लिख दो, okay. Plus N square plus L square, अब एन स्क्वायर के नीचे एन स्क्वायर लिखो, प्लस एल स्क्वायर के नीचे एल स्क्वायर जाएगा, इसके आगे एन स्क्वायर का कोई निशान नहीं, इसका मतलब प्लस, ठीक है। N square plus L square था तो एन स्क्वायर एन स्क्वायर के नीचे आया, उसके आगे कोई निशान नहीं, इसका मतलब plus, plus L square L square यहाँ आ गया, ओके। फिर है two L M plus two M N plus two N L, ऊपर कहीं एल एम एन एल नहीं है तो यहाँ लिखो two एल एम बाहर लिख लो इसके साथ two M N plus two, एक ही लाइन में लिखना है ये आपको एन एल, ओके, परे को जाएगा ये। अब देखो, अब यहाँ पे एल स्क्वायर के नीचे एल स्क्वायर, दोनों प्लस के, एक एल स्क्वायर ऊपर एक एल स्क्वायर नीचे, तो कितने एल स्क्वायर हो गए, दो। ऐसे ही दोनों प्लस के यहाँ हैं, एक एल स्क्वायर एम स्क्वायर, कोई निशान नहीं था, इसका मतलब ये प्लस का होता है, ये याद रखना। एक एम स्क्वायर ऊपर है, एक एम स्क्वायर नीचे, तो कितने एम स्क्वायर हो गए, दो एम स्क्वायर। प्लस प्लस और प्लस, ये एक एम स्क्वायर यहाँ है, एक एम स्क्वायर यहाँ है, कितने एम स्क्वायर हो गए, दो M square. Two L M के साथ कुछ नहीं जुड़ रहा है, प्लस टू एम एन के साथ कुछ नहीं जुड़ रहा है, प्लस टू एन एल के साथ कुछ भी नहीं है, अकेले अकेले ये जोड़ दिया हमने, हो गया ये इसका आंसर। क्लियर, इट्स क्लियर नाउ। मुझे लगता है ये अब आपको समझ आ जाना चाहिए, आई थिंक ये आपको समझ आ चुका है। इस तरह से it was the third question of exercise 9.1। Now we will do fourth question. Clear?